गुड मॉर्निंग साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Science Guru Ravi में। साथियों, हम पढ़ रहे थे Human Blood, Human Blood अर्थात मानव रुधिर। साथियों, लास्ट क्लास में हमने bloodgroup स्टार्ट किया था। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Rh factor के बारे में और कौन सा bloodgroup पॉजिटिव होता है और कौन सा bloodgroup नेगेटिव होता है, इसके बारे में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। देखिए भैया, टाइम था 1940 का। दो वैज्ञानिक थे, एक का नाम था कोर्ल लैंडस्टीनर और एक का नाम था साथियों विनर। इन्होंने सबसे पहले ये बताया कि जो bloodgroup होता है, जो bloodgroup होता है वो भैया पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव भी हो सकता है और भैया नेगेटिव भी हो सकता है। मैंने क्या कहा, मैंने आपसे ये कहा कि 1940 में दो वैज्ञानिक थे, एक का नाम था कोरलैंडस्टीनर और एक का नाम था विनर। इन दोनों वैज्ञानिकों ने ये बताया कि जो bloodgroup है साथियों, ये पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अब तक साथियों हमने पिछली क्लास में जो पढ़ा उसमें हमने सिर्फ ये देखा कि bloodgroup कौन-कौन से हो सकते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में अभी तक हमने चर्चा नहीं की थी। तो साथियों, bloodgroup आपका पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन भैया इसका पता किससे चलता है? तो साथियों इन दोनों का पता चलता है आर एच एंटीजन से। इसे आप Rh factor भी कह सकते हो या फिर आर एच blood group भी कह सकते हो। अब भैया पहला क्वेश्चन तो यही बन गया कि R H antigen, Rh factor या फिर आर एच blood group की खोज किसने की थी? तो दोस्तों इनकी खोज की थी इस कोरलैंडस्टीनर और विनर ने। देखिए भैया किस तरीके से खोज की थी। एक बंदर की प्रजाति थी, एक बंदर की प्रजाति थी, उस प्रजाति का नाम क्या था? रीसस। उस बंदर की प्रजाति का नाम था साथियों रीसस। इस रीसस का इन दोनों वैज्ञानिकों ने क्या लिया? ब्लड लिया।
और दोस्तों इनके ब्लड पर इन्होंने खोज की। तो साथियों इन्होंने पाया कि इस ब्लड की जो rbc है, और rbc का आकार कैसा होता है, तो साथियों rbc का आकार होता है द्विअवतलाकार या फिर डंबल आकार, कुछ इस प्रकार से। इन्होंने पाया कि इनकी rbc पर ए एंटीजन था, बी एंटीजन भी था, लेकिन इन दोनों एंटीजन के अलावा एक एंटीजन और था, वो कुछ इस प्रकार से था साथियों, एक बड़ा सा गोला। तो भैया इन्होंने इस एंटीजन को नाम दिया डी एंटीजन। क्या नाम दिया? डी एंटीजन नाम दिया। क्या ये बात आपको समझ में आई? मैंने ये कहा कि भैया इन दोनों वैज्ञानिकों ने क्या किया, एक बंदर की प्रजाति थी, उस प्रजाति का नाम है रिसस। उस बंदर का इन्होंने ब्लड लिया, उस पर इन्होंने खोज की और खोज करने के बाद में इन्होंने पाया कि भैया इनकी जो rbc है, आपको पता है एंटीजन rbc की पृष्ठीय सतह पर उपस्थित होता है। तो इन्होंने पाया कि इस rbc पर ए एंटीजन था, बी एंटीजन था, इसके अलावा साथियों एक एंटीजन और था। उस एंटीजन को इन्होंने नाम दिया डी एंटीजन। साथियों ये डी एंटीजन बाद में आर एच एंटीजन कहलाया, आर एच एंटीजन कहलाया, जिसे आप R H antigen, R H factor या फिर आर एच bloodgroup कहते हो। तो दोस्तों यहां से एक निष्कर्ष निकलता है कि भैया इस आर एच एंटीजन या फिर Rh factor या आर एच bloodgroup की खोज किसने की थी? तो भैया कोरलैंड स्टीनर और विनर ने की थी। कब की थी? 1940 में की थी। और भैया इससे पता लगाया था इन्होंने कि bloodgroup पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अब देखिए साथियों आगे इन्होंने क्या किया, बंदर पर रिसर्च कर ली। अब इन्होंने बहुत सारे लोगों का ब्लड लिया और उस पर इन्होंने रिसर्च की। तो इन्होंने पाया कि भैया कुछ लोग ऐसे थे, कुछ लोग ऐसे थे जिनमें साथियों ये डी एंटीजन, ये डी एंटीजन पाया गया। राइट का चिन्ह का मतलब है साथियों पाया गया। साथियों इन वैज्ञानिकों ने उन लोगों को नाम दिया आर एच प्लस इंसान, या फिर लोग आप कुछ भी कह सकते हो, आर एच प्लस इंसान। इन्होंने बताया साथियों कि इनका जो bloodgroup होगा इस आर एच प्लस लोगों का या आर एच प्लस इंसानों का, वो भैया पॉजिटिव होगा। कैसा होगा साथियों? वो भैया पॉजिटिव होगा। ये बात आपको समझ में आई। इन्होंने ये भी पाया साथियों कि कुछ लोगों में, कुछ लोगों में साथियों ये डी एंटीजन नहीं था, ये डी एंटीजन नहीं था, नहीं को दोस्तों मैं क्रॉस के चिन्ह से दर्शा रहा हूं। तो भैया इन्होंने उन लोगों को कहा आर एच नेगेटिव इंसान, आर एच नेगेटिव इंसान। और इन्होंने ये बताया साथियों कोरलैंडस्टीनर और विनर ने कि आर एच इंसान जो लोग है, आर एच नेगेटिव जो इंसान जो लोग है, उनका भैया ब्लड जो होगा वो नेगेटिव होगा। तो साथियों क्या मैंने आपको पहले टेंशन में कही हुई बात आपको समझ में आई या नहीं आई? मैंने पहला सेंटेंस ये कहा था कि 1940 में कोरलैंडस्टीनर और विनर दो वैज्ञानिक थे। इन्होंने भैया bloodgroup में सबसे पहले बताया कि bloodgroup पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। लेकिन इसका पता किससे चलता है? तो साथियों इनका पता आपके R H antigen, R H factor और आर एच bloodgroup से चलता है। किस तरीके से चलता है ये सारी कहानी मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाई थी। क्या आपको ये कहानी समझ में आई या नहीं आई, सबसे पहले आप ये बताओ। एक बार और रिवीजन करवाता हूं, ध्यान से सुनना, बहुत अच्छी चीज है। 1940 में साथियों दो वैज्ञानिक थे, एक का नाम था कोरलैंडस्टीनर और एक का नाम था विनर। इन दोनों ने साथियों सबसे पहले ये बताया कि जो bloodgroup होता है वो भैया पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। यहां तक बात समझ में आई। लेकिन बात यह आती है कि भैया इनका पता पॉजिटिव और नेगेटिव का पता किससे चला? तो भैया जो आर एच एंटीजन है, जिसे आप Rh factor या आर एच bloodgroup कहते हो, इनसे चला। अब आर एच bloodgroup की, आर एच एंटीजन की और Rh factor की खोज कैसे हुई, सबसे पहले हम ये देखते हैं। तो साथियों एक बंदर की प्रजाति थी रीसस। ये आर एच शब्द दोस्तों, ये आर एच एंटीजन इस रीसस से लिया है, आगे के दो शब्द लिए हैं, बात समझ में आ गई। तो भैया इस रीसस का इन्होंने क्या किया, ब्लड लिया, ब्लड ले लिया, इसके ब्लड पर इन्होंने खोज की। तो इन्होंने पाया कि भैया इनका जो ब्लड में जो rbc है, आपको पता है rbc की पृष्ठीय सतह पर एंटीजन होता है। तो भैया rbc पर ए एंटीजन और बी एंटीजन के अलावा एक एंटीजन और पाया। इन्होंने देखा कि भैया इसकी rbc की सतह पर तो कुछ छोटे-छोटे से गोले गोले से है। इन्होंने भैया इन गोलों को नाम दिया डी एंटीजन। बाद में साथियों ये डी एंटीजन का नाम बदलकर इन्होंने आर एच एंटीजन दिया। तो भैया कुछ इस तरीके से कोरलैंडस्टीनर और विनर ने साथियों इस आर एच एंटीजन की खोज की थी, जिसे आप R H antigen, R H factor या आर एच bloodgroup कहते हो। यहां तक बात समझ में आई। फिर दोस्तों इन्होंने क्या किया, जो इंसान है, इंसान के ब्लड की खोज की, यानी कि उनके ब्लड ग्रुपों के बारे में इन्होंने जाना। किस प्रकार से इन्होंने पाया साथियों कि कुछ लोगों के ब्लड में भैया ये डी एंटीजन पाया जाता है और कुछ लोगों के ब्लड में भैया ये डी एंटीजन नहीं पाया जाता।
जिन लोगों के ब्लड में ये डी एंटीजन पाया जाता है उन लोगों को आर एच पॉजिटिव कहा। और इन्होंने ये भी बताया कि भैया वो इंसान जिनमें डी एंटीजन पाया जाता है भैया उनका जो bloodgroup होगा वो पॉजिटिव होगा। ये बात आपको समझ में आई। दूसरी बात इन्होंने कही कि ऐसे इंसान जिनमें भैया ये डी एंटीजन नहीं पाया जाता उन्हें आर एच नेगेटिव बोला गया। सबसे पहली बात तो ये उन्हें आर एच नेगेटिव इंसान कहा गया है, फिर आर एच नेगेटिव लोग कहा गया। और भैया इन्होंने ये भी बताया कि इनका जो bloodgroup है, जो आर एच नेगेटिव लोग है उनका bloodgroup साथियों नेगेटिव होगा। ये बात इन्होंने की। अब देखिए मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में जो bloodgroup होता है साथियों वो आठ प्रकार का होता है। ए पॉजिटिव, तो पॉजिटिव में भैया जो डी एंटीजन है ये पाया जाता है। ए नेगेटिव में भैया डी एंटीजन नहीं पाया जाता। बी पॉजिटिव में डी एंटीजन पाया जाता है और बी नेगेटिव में डी एंटीजन नहीं पाया जाता। ए बी पॉजिटिव में डी एंटीजन पाया जाता है और ए बी नेगेटिव में डी एंटीजन नहीं पाया जाता। ओ पॉजिटिव में डी एंटीजन पाया जाता है और ओ नेगेटिव में डी एंटीजन नहीं पाया जाता। सीधा सा मतलब यह है साथियों कि पॉजिटिव लोगों में डी एंटीजन पाया जाता है और नेगेटिव जो लोग हैं उनमें भैया एंटीजन नहीं पाया जाता, इसलिए तो उनका bloodgroup पॉजिटिव था। बात आपको समझ में आई? तो मैं आपको फिर बता दूं, जो पॉजिटिव लोग हैं उनमें साथियों डी एंटीजन पाया जाता है और जो नेगेटिव लोग हैं उनमें डी एंटीजन नहीं पाया जाता। इस बात का पता कैसे लगा? तो भैया इस बात से लगा, जब इन्होंने इंसान के ब्लडों पर खोज की तो इन्होंने पाया साथियों कि जिन लोगों में डी एंटीजन पाया जाता है उन्हें इन्हें आर एच पॉजिटिव लोग कहा गया और उनका ब्लड क्या था, पॉजिटिव था। और फिर इन्होंने पाया कि कुछ लोगों में भैया ये डी एंटीजन नहीं पाया जाता, तो उन्हें इन्हें आर एच नेगेटिव इंसान कहा और भैया उनका जो bloodgroup था वो भैया नेगेटिव था। तो ये सारी बातें अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। दो दो तीन तीन बार मैंने रिवीजन करवा दिया है। अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अब हम साथियों आगे चलते हैं। भैया अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। आपको आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा कंटेंट हम देते हैं। हम वही पढ़ाते हैं जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसलिए जितने भी साथी हैं पढ़ने वाले, उन सभी के साथ हमारे इस सेशन को ज़रूर शेयर करें, ताकि हमें भी पढ़ाने में मज़ा आए और आपको भी पढ़ने में मज़ा आए। अब आगे देखिए भैया, चार चीजें बताने वाला हूं आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्ट एग्जाम में पूछी जाती है। वो क्या है साथियों, जो आर एच पॉजिटिव इंसान है वो भैया किसको डोनेट कर सकता है अपना ब्लड? वो भैया आर एच पॉजिटिव को ही डोनेट कर सकता है। लेकिन भैया जो आर एच पॉजिटिव इंसान है वो किस किस से ब्लड ले सकता है, यानी कि किस किस से ब्लड एक्सेप्ट कर सकता है, तो भैया इसे आर एच पॉजिटिव इंसान भी दे सकता है और आर एच नेगेटिव भी दे सकता है। ये दो बातें हैं भैया आपको रटनी पड़ेगी। अब ध्यान रखना, आर एच जो नेगेटिव इंसान है वो किस किस को ब्लड डोनेट कर सकता है, क्यों कर सकता है और क्यों ले सकता है, इसके बारे में भी जानकारी दूंगा साथियों आपको। आर एच नेगेटिव किस किस को डोनेट कर सकता है, तो भैया आर एच पॉजिटिव को कर सकता है और आर एच नेगेटिव को कर सकता है। और साथियों आर एच जो नेगेटिव है वो किस किस से एक्सेप्ट कर सकता है, तो भैया सिर्फ ये आर एच नेगेटिव से एक्सेप्ट कर सकता है। कुछ बात आपको समझ में आई। अब मान लीजिए भैया ये आर एच नेगेटिव है, ये सिर्फ आर एच नेगेटिव से ही एक्सेप्ट कर सकता है, लेकिन अगर इसे कोई आर एच पॉजिटिव इंसान ब्लड दे दे तो उस कंडीशन में क्या होगा, तब उस कंडीशन में क्या होगा? तो भैया अब हम इस बात पर चर्चा करते हैं। पहली बात तो ये है, आर एच पॉजिटिव इंसान सिर्फ आर एच पॉजिटिव को ब्लड दे सकता है। आर एच पॉजिटिव इंसान को कौन कौन ब्लड दे सकता है, तो आर एच पॉजिटिव दे सकता है और आर एच नेगेटिव दे सकता है। आर एच नेगेटिव जो इंसान है वो आर एच पॉजिटिव को और आर एच नेगेटिव को ब्लड दे सकता है, और आर एच नेगेटिव को सिर्फ ब्लड कौन दे सकता है, आर एच नेगेटिव दे सकता है, आर एच पॉजिटिव नहीं देगा। क्यों नहीं देगा, इसकी कहानी सुनिए। देखिए साथियों, मान लीजिए कोई मोटी नाम की लड़की है, ये भैया आर एच नेगेटिव है। क्या यह बात आपको समझ में आई? अब देखिए, कोई विष्णु नाम का लड़का है, ये भैया आर एच पॉजिटिव है। अब मैंने ये कहा कि ये मोटी है, ये बीमार हो गई। अब ये बीमार हो गई तो भैया इसे ब्लड की जरूरत है। इसे किसकी जरूरत है? इसे ब्लड की जरूरत है। अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि भैया नेगेटिव इंसान को पॉजिटिव ब्लड क्यों नहीं दे सकता।
सिर्फ आर एच नेगेटिव ही दे सकता है। अगर आर एच पॉजिटिव देगा तो क्या होगा, उस कंडीशन में आपको पता लगाना है। मैंने आपको बताया कि आर एच नेगेटिव जो इंसान होते हैं साथियों, उसमें डी एंटीजन नहीं पाया जाता, उसमें डी एंटीजन नहीं पाया जाता। और दोस्तों आर एच जो पॉजिटिव लड़के होते हैं या फिर जो, जो भी आर एच पॉजिटिव इंसान होते हैं साथियों, उनमें भैया ये डी एंटीजन पाया जाता है, डी एंटीजन पाया जाता है। इसको, ये बीमार है साथियों, इसको ब्लड की जरूरत है। अगर भैया ये इसको ब्लड देगा तो भैया ये डी एंटीजन इसके शरीर में जाएगा, लेकिन इसमें तो डी एंटीजन है ही नहीं है, नहीं है साथियों। तो ये क्या समझेगा कि भैया ये तो कोई बाहरी पार्टिकल है, हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है, तो भैया ये क्या करेगा, ये भैया एंटीबॉडी बनाएगा। ये क्या बनाएगा, एंटीबॉडी बनाएगा। जैसे ही ये हमारे शरीर में आएगा इसका ब्लड, तो भैया ये इस एंटीजन को खत्म करेगा। कौन, ये एंटीबॉडी। और आपको पता है एंटीजन कहाँ उपस्थित होते हैं, rbc की पृष्ठीय सतह पर उपस्थित होते हैं। अगर ये एंटीबॉडी इस एंटीजन को खत्म करेगी तो भैया साथ ही साथ में rbc खत्म होगी। rbc खत्म क्यों होगी, क्योंकि भैया एंटीजन rbc की पृष्ठीय सतह पर उपस्थित होता है। अगर rbc खत्म होगी भैया तो आपके शरीर में जो ब्लड है उस ब्लड की भी कमी होगी, और उस अगर आपके शरीर में ब्लड की कमी होगी तो फिर आपको बहुत सारे बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। क्या बात आपको कुछ समझ में आई या नहीं आई? सबसे पहले ये बताओ मैंने आपसे क्या कहा। मैंने आपसे कहा कि आर एच नेगेटिव को सिर्फ आर एच नेगेटिव ही ब्लड दे सकता है, पॉजिटिव नहीं दे सकता। क्यों नहीं दे सकता? मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि कोई मोटी है, इसका जो कहने का मतलब ये मोटी है, ये आर एच नेगेटिव इंसान है, है ना, ये बीमार पड़ गई, इसको ब्लड की जरूरत है। अब इसको जो विष्णु है ये आर एच पॉजिटिव है, ये इसको ब्लड देना चाह रहा है। तो देखिए भैया होगा क्या, आर एच पॉजिटिव में डी एंटीजन उपस्थित होता है और आर एच नेगेटिव में डी एंटीजन उपस्थित नहीं होता, ये नहीं होता भैया। अब जैसे ही इसको ये ब्लड देगा विष्णु मोटी को, तो हो गया क्या, इसका शरीर दोस्तों ये जो ब्लड आ रहा है इसमें जो एंटीजन है उसको साथियों खतरा समझेगा, क्योंकि इसके शरीर में तो एंटीजन है ही नहीं है। जब भी कोई बाहरी पार्टिकल हमारे शरीर में आता है तो भैया हम उसको खतरा समझते हैं कि कहीं वो हमें शरीर को नुकसान ना पहुंचा दे, कहीं हमें वो बीमार कर ना दे, इसलिए भैया ये क्या बनाएगी, एंटीबॉडी बनाएगी। अब जैसे ये डी एंटीजन इस मोटी के शरीर में आया तो भैया ये एंटीबॉडी इस पर आक्रमण कर देगी, आक्रमण कर देगी। आक्रमण जैसे ही करेगी भैया तो आपको पता है जो एंटीजन होता है ये rbc की पृष्ठीय सतह पर उपस्थित होता है, तो भैया आपकी rbc नष्ट हो जाएगी। rbc नष्ट होगी साथियों तो आपका ब्लड की कमी होगी। और जब साथियों किसी इंसान में ब्लड की कमी हो जाती है तो उसको बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। यहाँ तक कि अगर ज़्यादा ब्लड खराब हो जाए, ज़्यादा ब्लड की कमी आ जाए तो दोस्तों उसकी मृत्यु भी हो सकती है।
बात आपको समझ में आ गई? तो भैया यही कारण है कि भैया आर एच नेगेटिव इंसान को आर एच पॉजिटिव ब्लड नहीं दे सकता, सिर्फ आर एच नेगेटिव ही दे सकता है। साथियों ये ध्यान रखना, आर एच पॉजिटिव इंसान सिर्फ आर एच पॉजिटिव को ब्लड दे सकता है, नेगेटिव को नहीं, फिर वो एंटीजन एंटीबॉडी वाला सिस्टम हो जाएगा। आर एच पॉजिटिव वाला इंसान किस किस से ले सकता है? तो आर एच पॉजिटिव से और आर एच नेगेटिव से ले सकता है। आर एच नेगेटिव वाला इंसान किस किस को डोनेट कर सकता है? तो भैया पॉजिटिव को भी डोनेट कर सकता है और नेगेटिव को भी डोनेट कर सकता है। आर एच नेगेटिव वाला इंसान किस किस से ब्लड ले सकता है? तो सिर्फ आर एच नेगेटिव से ही ले सकता है, पॉजिटिव से नहीं ले सकता। अगर लेगा तो भैया ये बीमारी, ये कंडीशन आपको देखने को मिलेगी जो आपके शरीर के लिए नुकसानदायक है। अगर ये बात समझ में आ गई हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम बात करेंगे दोस्तों कि पॉजिटिव इंसान किस किस को ब्लड दे सकता है और नेगेटिव इंसान किस किस को ब्लड दे सकता है और किस किस से ले सकता है। आइए भैया, देखिए भैया, लास्ट स्लाइड में मैंने आपको कुछ बातें बताई थी, वो बातें क्या थी ध्यान से देखना कि भैया आर एच जो पॉजिटिव व्यक्ति होता है वो किस किस को ब्लड डोनेट कर सकता है? सिर्फ आर एच पॉजिटिव को डोनेट कर सकता है। और ये किस किस से ले सकता है? आर एच पॉजिटिव, तो भैया ये आर एच पॉजिटिव से ले सकता है और आर एच नेगेटिव से ले सकता है। आर एच नेगेटिव किस किस को दे सकता है, किस किस को डोनेट कर सकता है? तो भैया आर एच पॉजिटिव को दे सकता है और आर एच नेगेटिव को दे सकता है। बस समझ में आ गई। और आर एच नेगेटिव किस किस से ले सकता है, किस किस से एक्सेप्ट कर सकता है, वो देखिए भैया। तो भैया ये कर सकता है आर एच नेगेटिव से ही कर सकता है सिर्फ। ये बात मैंने आपको पिछली स्लाइड में बहुत अच्छे से बताई थी। अगर आप इनके विपरीत जाओगे तो आपको बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है, आपकी मृत्यु भी हो सकती है, आपका रक्त परिसंचरण तंत्र डैमेज हो सकता है। ये बात समझ में आ गई। अब बात करते हैं साथियों O blood group, O blood group के बारे में। साथियों जो ओ bloodgroup होता है ये दो प्रकार का होता है, एक होता है ओ पॉजिटिव और एक होता है ओ नेगेटिव। बात समझ में आई आपको? अब बात कर सकते हैं भैया सबसे पहले कि जो ओ पॉजिटिव जो bloodgroup वाला व्यक्ति है किस किस को ब्लड डोनेट कर सकता है।
तो भैया ओ पॉजिटिव वाला किस किस को डोनेट करेगा? तो भैया ओ पॉजिटिव को कर सकता है, ए पॉजिटिव को कर सकता है, बी पॉजिटिव को कर सकता है और ए बी पॉजिटिव को कर सकता है। बात आपको समझ में आ गई। अब बात करते हैं भैया, ये तो डोनेट वाली बात हो गई, इसका पता कैसे चला? तो भैया इस ग्राफ से पता चला कि आर एच पॉजिटिव व्यक्ति इस आर एच पॉजिटिव को ब्लड डोनेट कर सकता है। ओ क्या है? ओ दोस्तों सर्वदाता है, इसलिए ये सबको डोनेट करता है। क्यों है क्यों नहीं है, ये साथियों मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। अब देखिए जो साथियों ओ पॉजिटिव व्यक्ति है इसको कौन कौन ब्लड दे सकता है? तो साथियों इस ओ पॉजिटिव को आर एच पॉजिटिव भी दे सकता है और आर एच नेगेटिव भी दे सकता है। कहने का मतलब साथियों इसे ओ पॉजिटिव भी दे सकता है और इसे भैया ओ नेगेटिव भी दे सकता है। क्या ये बात आपको समझ में आई या नहीं है? अब बात करते हैं ओ नेगेटिव की। तो ओ नेगेटिव किस किस को ब्लड दे सकता है? तो साथियों ओ नेगेटिव ओ पॉजिटिव को दे सकता है, पहली बात, ए पॉजिटिव को दे सकता है, बी पॉजिटिव को दे सकता है और ए बी पॉजिटिव को दे सकता है। क्योंकि यहाँ पे देखिए ओ नेगेटिव किस किस को दे सकता है? आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव। कहने का मतलब ओ नेगेटिव साथियों पॉजिटिव को भी दे सकता है और नेगेटिव को भी दे सकता है, यानी कि ओ नेगेटिव को दे सकता है, ए नेगेटिव को दे सकता है, बी नेगेटिव को दे सकता है और ए बी नेगेटिव को दे सकता है। मैं कह सकता हूं कि भैया ऑल पॉजिटिव है नेगेटिव को साथियों ओ नेगेटिव ब्लड डोनेट कर सकता है। क्या ये बात आपको समझ में आई? इस वजह से साथियों ओ नेगेटिव को क्या कहा जाता है? ओ नेगेटिव को साथियों सर्वदाता कहा जाता है। ओ नेगेटिव को क्या कहा जाता है? सर्वदाता कहा जाता है। ये बात आपको समझ में आ गई। कहने का मतलब ये सबको डोनेट कर सकता है, ब्लड पॉजिटिव को भी कर सकता है और नेगेटिव को भी कर सकता है। अब बात करते हैं साथियों ओ नेगेटिव ये डोनेट है और ये एक्सेप्ट करता है इनसे भैया। अब ओ नेगेटिव किस किस से एक्सेप्ट कर सकता है वो देखिए। तो भैया ओ नेगेटिव वाला सिर्फ ओ नेगेटिव से ही एक्सेप्ट करता है और किसी से नहीं। साथियों पूरे संसार में, पूरे संसार में सिर्फ चार प्रतिशत ही ऐसे bloodgroup है जिनका bloodgroup ओ नेगेटिव है। बात आपको समझ में आ गई। तो भैया ओ की कहानी कुछ इस प्रकार थी, बात क्लियर है। अब कहानी समझते हैं साथियों ए बी bloodgroup की। ए बी bloodgroup को क्या कहा जाता है साथियों? सर्वग्राही कहा जाता है।
ये भी दो प्रकार का होता है, यानी कि सबसे ले सकता है ये, ये भी ए बी पॉजिटिव और ए बी नेगेटिव। सबसे पहले बात करते हैं कि भैया जो ए बी पॉजिटिव होता है ये किस किस को ब्लड डोनेट कर सकता है। तो भैया मैंने आपको बताया था कि आर एच पॉजिटिव इंसान सिर्फ आर एच पॉजिटिव को ब्लड डोनेट कर सकता है। तो ए बी पॉजिटिव किसको करेगा? सिर्फ ए बी पॉजिटिव को करेगा। ये हो गया डोनेट। अब बात आती है कि भैया A B negative, A B positive है, ये किस किस से ब्लड ले सकता है? ए बी पॉजिटिव किस किस से ब्लड ले सकता है? तो भैया ये पॉजिटिव भी ले, पॉजिटिव से भी ले सकता है और नेगेटिव से भी ले सकता है, यानी कि ए बी पॉजिटिव से भी ले सकता है और भैया ए बी नेगेटिव से भी ले सकता है। बस समझ में आ गई। लेकिन सर्वग्राही है, इसके अलावा और इसको कौन ब्लड दे सकता है? तो भैया ए पॉजिटिव दे सकता है, ए नेगेटिव दे सकता है। बात समझ में आ गई। और कौन दे सकता है? बी पॉजिटिव दे सकता है, बी नेगेटिव दे सकता है। बात समझ में आ गई। इसके अलावा ओ पॉजिटिव दे सकता है, ओ नेगेटिव दे सकता है। इस वजह से साथियों इस ए बी पॉजिटिव को सर्वग्राही कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सर्वग्राही कहा जाता है। यानी कि ये भैया सबसे ब्लड ले सकता है, ऑल से ब्लड ले सकता है, ऑल पॉजिटिव और नेगेटिव से। बात आपको समझ में आ गई। अब देखिए साथियों, जो ओ बी नेगेटिव है ये किस किस को ब्लड दे सकता है? तो भैया ओ नेगेटिव किस किस को दे सकता है? पॉजिटिव को भी दे सकता है, यानी कि ए बी पॉजिटिव को दे सकता है और भैया ए बी नेगेटिव को दे सकता है। ये बात आपको समझ में आ गई। ये डोनेट वाला है और ये एक्सेप्ट वाला है, ध्यान रखना साथियों। अब बात करते हैं कि ए बी नेगेटिव को कौन-कौन ब्लड दे सकता है। तो भैया सिर्फ ए बी नेगेटिव ही दे सकता है, पॉजिटिव वाला नहीं दे सकता, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है आर एच नेगेटिव सिर्फ किससे एक्सेप्ट कर सकता है? आर एच नेगेटिव से कर सकता है, यानी कि ए बी नेगेटिव सिर्फ ए बी नेगेटिव से ही ले सकता है। क्या ये कहानी आपको समझ में आई या नहीं आई? ए के बारे में और चर्चा कर लेते हैं साथियों। जो ए bloodgroup है ये दो प्रकार का होता है, एक होता है ए पॉजिटिव और एक होता है ए नेगेटिव। जो ए पॉजिटिव होता है साथियों, ये किस किस को ब्लड डोनेट कर सकता है, किस किस को ब्लड ये डोनेट कर सकता है? तो भैया ए पॉजिटिव को कर सकता है और साथ साथ में और किसको दे सकता है? तो भैया इस सर्वग्राही को दे सकता है, यानी कि ए बी पॉजिटिव को दे सकता है। बात समझ में आ गई। मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि आर एच प्लस व्यक्ति सिर्फ आर एच प्लस को डोनेट कर सकता है। अब बात करते हैं कि भैया ए जो पॉजिटिव है वो किस किस से ले सकता है, किस किस से एक्सेप्ट कर सकता है। तो भैया ये ए पॉजिटिव से ले सकता है और नेगेटिव से ले सकता है। ये, ये साथियों ओ पॉजिटिव से ले सकता है और ओ नेगेटिव से ले सकता है।
क्योंकि स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि आर एच प्लस जो इंसान है वो आर एच प्लस से भी ले सकता है और आर एच माइनस से भी ले सकता है। बस समझ में आ गई। तो भैया ए पॉजिटिव और नेगेटिव इसको ब्लड दे सकते हैं और ओ पॉजिटिव और ओ नेगेटिव इसको ब्लड दे सकते हैं। अब बात करते हैं साथियों ए नेगेटिव की। तो ए नेगेटिव किसको डोनेट कर सकता है? तो भैया ए नेगेटिव डोनेट कर सकता है, एक बार तो ए पॉजिटिव को डोनेट कर सकता है और ए नेगेटिव को कर सकता है, इसके साथ में ए बी पॉजिटिव को कर सकता है और ए बी नेगेटिव को कर सकता है। ए नेगेटिव किससे लेगा, किससे एक्सेप्ट करेगा? तो साथियों ए नेगेटिव सिर्फ एक्सेप्ट करेगा ए नेगेटिव से। ये बात आपको समझ में आई नहीं है। ये सारी कहानी कहाँ से आ रही है सारी? दोस्तों ये सारी कहानी आ रही है भैया इस ग्राफ से, इस छोटी सी बात से। अगर आपको ये समझ में आ गई तो ये आपको आसानी से समझ में आ जाएगी, आप देख देख कर ये बना सकते हो। अब बात करते हैं साथियों बी की। तो भैया बी भी दो प्रकार का होता है, एक होता है बी पॉजिटिव और एक होता है बी नेगेटिव। साथियों जो बी पॉजिटिव होगा ये किस किस को ब्लड डोनेट कर सकता है, ग्राफ में देख के बताइए। तो भैया ये कर सकता है, एक तो बी पॉजिटिव को देगा और एक साथियों ए बी पॉजिटिव को देगा। बी पॉजिटिव किस किस से ले सकता है? तो भैया ये बी पॉजिटिव से ले सकता है, बी नेगेटिव से ले सकता है, ओ पॉजिटिव से ले सकता है और नेगेटिव से ले सकता है। ये एक्सेप्ट वाला हो गया। बी नेगेटिव किस किस से, किस किस को डोनेट कर सकता है? तो भैया जो बी नेगेटिव वाला है वो किस किस को डोनेट कर सकता है? तो भैया ये बी पॉजिटिव को कर सकता है, बी नेगेटिव को कर सकता है। इसके अलावा ये ए बी पॉजिटिव को कर सकता है और ए बी नेगेटिव को कर सकता है। बी नेगेटिव वाला किस किस से लेगा? तो भैया बी नेगेटिव वाला लेगा भैया सिर्फ बी नेगेटिव से। तो भैया ये कहानी है आपकी। तो आपसे यहां से दो क्वेश्चन पूछा जाता है जो बार बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है कि भैया पॉजिटिव और नेगेटिव में वास्तविक सर्वदाता कौन है? तो भैया ये नेगेटिव वाला है। और भैया ए बी पॉजिटिव और नेगेटिव में वास्तविक सर्वग्राही कौन है? तो भैया ए ए बी पॉजिटिव वाला वास्तविक सर्वग्राही है। अगर ये बात आपको समझ में आ गई है तो बहुत अच्छी बात है। एक बार और रिवीजन करवा देता हूं, स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो भैया पहले तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बताओ आपको ये बात समझ में आई नहीं आई? ज़्यादा कुछ नहीं है साथियों, सिर्फ आपको ये समझ में आना चाहिए ये वाला ग्राफ। और इस ग्राफ के पीछे की कहानी मैंने आपको बता दी कि अगर नेगेटिव इंसान को अगर पॉजिटिव ब्लड चढ़ाएगा तो फिर कंडीशन क्या होगी, यानी इस ग्राफ के खिलाफ अगर इंसान जाता है तो फिर क्या होता है।
आपको बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि मैंने मोटी और विष्णु का एग्जाम्पल आपको दे के दिखाया था। देखिए साथियों, एक बार और रिवीजन करवाता हूं। आर एच पॉजिटिव इंसान सिर्फ आर एच पॉजिटिव को ब्लड दे सकता है, नेगेटिव को नहीं दे सकता। आर एच पॉजिटिव इंसान किस किस से ब्लड ले सकता है? तो आर एच पॉजिटिव से ले सकता है और आर एच नेगेटिव से ले सकता है। आर एच नेगेटिव इंसान किस किस को डोनेट कर सकता है? तो आर एच पॉजिटिव को कर सकता है और आर एच नेगेटिव को कर सकता है। आर एच नेगेटिव सिर्फ किससे लेगा? सिर्फ आर एच नेगेटिव से ही लेगा। ओ की बात कर लेते हैं तो ओ के दो प्रकार है, पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है। ओ क्या है? सर्वदाता है, यानी कि सबको ब्लड देता है। तो ओ पॉजिटिव किस किस को ब्लड डोनेट कर सकता है? तो ओ पॉजिटिव को, ए पॉजिटिव को, बी पॉजिटिव को, ए बी पॉजिटिव को ब्लड दे सकता है। ओ पॉजिटिव किस किस से ब्लड ले सकता है? तो ओ पॉजिटिव से ले सकता है और ओ नेगेटिव से ले सकता है। लेकिन ओ नेगेटिव किस किस को दे सकता है? तो भैया नेगेटिव वाला सबको दे सकता है, पॉजिटिव को भी दे सकता है, नेगेटिव को भी दे सकता है। इसलिए भैया O positive, A positive, B positive, A B positive, O negative, A negative, B negative और ए बी नेगेटिव, यानी कि ऑल पॉजिटिव और नेगेटिव को साथियों ये ब्लड दे सकता है। लेकिन एक्सेप्ट किससे करेगा? सिर्फ ओ नेगेटिव से करेगा। पूरे संसार में सिर्फ साथियों चार प्रतिशत ही ओ नेगेटिव वाले इंसान है। इंदिरा गांधी का साथियों जो ब्लड था वो भी ओ नेगेटिव था, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। ठीक इस प्रकार ए बी की बात करें तो ए बी दोस्तों सार्वग्राही है, ए बी पॉजिटिव और ए बी नेगेटिव इसके दो प्रकार है। आपको पता है पॉजिटिव में डी एंटीजन पाया जाता है, नेगेटिव में नहीं पाया जाता। ए बी पॉजिटिव किस किस को ब्लड दे सकता है? तो ए बी पॉजिटिव को दे सकता है। ए बी पॉजिटिव किस किस से ब्लड ले सकता है? तो भैया ए बी पॉजिटिव से ले सकता है और ए बी नेगेटिव से ले सकता है। ठीक उसी प्रकार ए पॉजिटिव नेगेटिव से ले सकता है, बी पॉजिटिव नेगेटिव से ले सकता है और ओ पॉजिटिव नेगेटिव से ले सकता है, यानी कि ऑल पॉजिटिव और नेगेटिव से ले सकता है। इस वजह से सर्वग्राही कहा गया है ए बी पॉजिटिव को। लेकिन ए बी नेगेटिव किस किस को डोनेट कर सकता है? तो ओ बी पॉजिटिव को, ए बी पॉजिटिव को और ए बी नेगेटिव को डोनेट कर सकता है। ए बी नेगेटिव की बात करें तो भैया ए बी नेगेटिव को सिर्फ ए बी नेगेटिव ही ब्लड दे सकता है। ठीक इसी प्रकार ए और बी की कहानी है साथियों। ए दो प्रकार का होता है, ए बी ए प्लस और ए माइनस, यानी कि ए पॉजिटिव और ए नेगेटिव। ए पॉजिटिव किस किस को डोनेट कर सकता है? तो भैया पॉजिटिव को डोनेट कर सकता है, ए पॉजिटिव को देगा और ए बी पॉजिटिव को देगा। क्यों देगा? क्योंकि ए बी पॉजिटिव क्या है? सर्वग्राही है। अब ये किस किस से लेगा? तो ए पॉजिटिव नेगेटिव से लेगा और ओ पॉजिटिव नेगेटिव से लेगा। ए नेगेटिव किस किस को डोनेट कर सकता है? तो साथियों ए पॉजिटिव नेगेटिव को डोनेट कर सकता है और ए बी पॉजिटिव नेगेटिव को डोनेट कर सकता है, लेकिन लेगा किससे? सिर्फ ए नेगेटिव से लेगा। ठीक यही कहानी है बी की है। बी के दो प्रकार है, एक बी पॉजिटिव है और एक बी नेगेटिव है। बी पॉजिटिव किसको ब्लड डोनेट कर सकता है? तो बी पॉजिटिव को कर सकता है और ए बी पॉजिटिव को कर सकता है। बी पॉजिटिव किस किस से लेगा? तो बी पॉजिटिव से लेगा, नेगेटिव से लेगा, और ओ पॉजिटिव से लेगा और ओ नेगेटिव से लेगा। ओ से क्यों लेगा? क्योंकि ये सर्वदाता है, सबको देता है।
बी नेगेटिव किस किस को डोनेट कर सकता है? तो भैया बी पॉजिटिव को भी दे सकता है, नेगेटिव को भी दे सकता है। ए पॉजिटिव को भी देगा, नेगेटिव को भी देगा। बी नेगेटिव सिर्फ किससे लेगा? बी नेगेटिव से लेगा। क्या ये कहानी आपको समझ में आई या नहीं आई? आशा करता हूं साथियों ये कहानी आपको समझ में आ गई होगी। बहुत अच्छी चीज़ें हैं, आपके लाइफ में भी काम आएगी और आपकी एग्जाम में भी काम आएगी। अब हम आगे चलते हैं और ये सीखते हैं कि मम्मी पापा के bloodgroup से हम बच्चे का bloodgroup का कैसे पता लगाते हैं। स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो भैया ले लेना, काम की चीजें हैं। देखिए भैया, मम्मी पापा के bloodgroup से संतान के bloodgroup का पता कैसे लगाए। मान लीजिए साथियों माँ का bloodgroup है ए और पापा का bloodgroup क्या है, बी है। किस तरीके से पता लगा सकते हैं? तो भैया ए के पीछे भी जीरो लगा दो और बी के पीछे भी जीरो लगा दो। अब अपन को कैसे गुना करना है, पहले तो ए को बी से गुणा करो, ए बी आ गया। फिर ए को इस जीरो से गुणा करो या फिर इस जीरो से गुणा करो तो भैया ए जीरो आ गया, बात क्लियर है। फिर इस जीरो को बी से गुणा करो तो जीरो बी आ गया, और फिर साथियों इस जीरो को इस जीरो से गुणा करो यानी कि दो जीरो आ गए। अब देखिए ए बी है तो इसको ऐसे कैसे ही लिख दो, ए के साथ में जीरो है तो साथियों सिर्फ इसको ए लिख दो। अगर साथियों जीरो के साथ में बी है तो भैया इसको बी लिख दो, और डबल जीरो है तो साथियों इसको एक जीरो लिख दो। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों संभावना बन गई कि भैया अगर माँ ए होगी यानी माँ का bloodgroup ए होगा और पापा का bloodgroup बी होगा तो भैया इसमें 25% तो ए बी उसके संतान की, संतान के bloodgroup की स्थिति बनती है।
पच्चीस प्रतिशत ही ए की बनती है और पच्चीस प्रतिशत ही साथियों बी की बनती है और भैया पच्चीस प्रतिशत ही ओ की बनती है। क्या ये कहानी आपको समझ में आई या नहीं? आपके हिसाब से एग्जाम्पल कोई सा भी ले लीजिए। जैसे मैंने कहा कि भैया माँ का जो bloodgroup है वो है ए बी और पापा का जो bloodgroup है साथियों वो है ए। देखिए सबसे पहले आपको जीरो लगाना है, तो यहाँ पर तो दो डिजिट है, एक जीरो लगा दी। फिर आपको पहले की तरह ही गुणा करना है, ए को इस ए से यानी कि ए, फिर ए को इस जीरो से यानी कि ए जीरो, फिर बी को इस ए से यानी कि बी ए, और फिर साथियों बी को इस जीरो से यानी कि बी जीरो। अब देखिए डबल ए है तो ए के लिख दीजिए, ए जीरो है तो ए लिख दीजिए, बी ए है तो साथियों ए बी लिख दीजिए और बी जीरो है तो बी लिख दीजिए। साथियों पचास परसेंट संभावना तो इन दोनों की बन रही है, इस ए की बन रही है, पच्चीस परसेंट संभावना इस ए बी की बन रही है और पच्चीस परसेंट संभावना इस बी की बन रही है। तो अगर माँ साथियों ए अगर माँ का bloodgroup साथियों बी है और पापा का bloodgroup साथियों ए है तो भैया उसकी जो संतान होगी पचास परसेंट तो दोस्तों संभावना बनती है कि उसका bloodgroup ए हो, पच्चीस परसेंट संभावना बनती है साथियों उसके बच्चों की कि भैया उनका bloodgroup ए बी हो, और भैया पच्चीस परसेंट संभावना बनती है कि साथियों उनका जो bloodgroup है वो बी हो। क्या आपको ये कहानी समझ में आई या नहीं आई? ये दो एग्जाम्पल आपको समझ में आए या नहीं आए? अगर नहीं आए हैं तो ये बताओ, एक एग्जाम्पल और ले लेता हूँ। जैसे किसी में मैंने कहा कि भैया माँ का जो bloodgroup है वो जीरो है यानी कि ओ है, और पापा का जो bloodgroup है साथियों वो है भैया ए मान लीजिए। तो अपन को क्या करना है, दो डिजिट बनाने, एक जीरो लगा दो, एक जीरो इधर लगा दो, वही पहले की तरह। इस जीरो को सबसे पहले ए से गुणा करो तो जीरो ए, फिर इस जीरो को जीरो से जीरो जीरो, इस जीरो को ए से, फिर इस जीरो को इस जीरो से। जीरो ए है तो साथियों क्या होगा, ए होगा। डबल जीरो है तो एक जीरो आ जाएगा, जीरो ए है तो ए आ जाएगा, और जीरो जीरो है तो भैया जीरो आ जाएगा। तो आपको क्या लगा इसमें साथियों पचास परसेंट तो संभावना ए की है और भैया पचास परसेंट संभावना ओ bloodgroup की है। ये देखिए अगर आपकी माँ का bloodgroup ओ है और पापा का bloodgroup ए है तो साथियों जो संतान होगी उसमें संभावना होगी कि ए, ए का जो bloodgroup है, ए की संभावना कितनी है कि भैया उनके संतान का जो bloodgroup होगा वो ए होगा, इसकी संभावना पचास परसेंट है। ठीक उसी प्रकार ओ की संभावना भी कितनी है, पचास प्रतिशत है। तो भैया कुछ इस तरीके से आप मम्मी पापा के bloodgroup का अगर जानते हो तो भैया उसके संतान का जो bloodgroup होगा उसकी आप संभावना लगा सकते हो, आप पता लगा सकते हो कुछ इस प्रकार से। अगर ये बात आपको समझ में आ गई है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आज हम यहीं तक रखते हैं दोस्तों, कल छोटी मोटी बातें हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।